विजनौर में गंगा किनारे पर महाभारत कालीन रुकमणी उर्फ गलखा देवी का मंदिर है। इस मंदिर में भक्तों का तांता लगा रहता है और चड़ावा भी बहुत आता है। चड़ावे की रकम के लालच में इस मंदिर के पुजारी को बाल दास की उनके ही दो साथियों ने हत्या कर दी। पुलिस से बचने के लिए इन दोनों ने लाश को मंदिर परिसर में ही दफन कर दिया। जब कई दिनों सक मंदिर के पुजारी और भंडारे का पता नहीं चला, तब इसकी सूचना पुलिस को दी गई पुलिस की तहकिकात में संसनिखेश खुलासा हुआ, पुलिस ने पुजारी गोपालदास की हत्या के आरोब है, उसके ही दो साथियों को गिरफ्तार कर लिया, जो भंडारे की रकम के साथ ही मंदीर पर कब्दा करना चाहते थे, जिस कारण उन्होंने पुजारी की हत्या की और साथू ने ठाने पर आके इस बात की सूचना दी कि इस तरह से एक वपालदास नाम के साथू है, जो गायब है, और उनको इस बात की आशंका है कि बाकी दोनों जो साथू है, उन्होंने उसकी हत्या कर दी अब साथू रूपी ये हत्यारे पुलिस की गयफ में है, इन्हें मंदिर तो नहीं मिला, और हाँ, अपनी करदूत के कारण अब इन्हें अब आतीन संदों जबड़ा होगा, विजनौर से सरफरास खान जानो दुनिया